आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल के साथ मुख्यमंत्री arvind kejriwal के आवास पर बदसलूकी का मामला सामने आया है। दरअसल आप सांसद संजय सिंह ने मंगलवार को मीडिया से बातचीत के दौरान इस घटना की पुष्टि की है। संजय सिंह ने बताया कि 13 मई की सुबह स्वाति मालीवाल arvind kejriwal से मिलने उनके आवास पर पहुँची थी। ड्राइंग रूम में इंतजार करते समय मुख्यमंत्री के पीए विभव कुमार वहाँ पहुँचे और स्वाति मालीवाल के साथ अभद्रता और बदतमीजी की। संजय सिंह ने इस घटना को बहुत ही निंदनीय बताया और कहा कि मुख्यमंत्री ने इस मामले का संज्ञान लिया है और सख्त कार्रवाई का आश्वासन दिया है। उन्होंने कहा, स्वाति मालीवाल ने देश और समाज के लिए बहुत काम किया है। ये हमारे वरिष्ठ और पुराने नेताओं में से एक है और हम उनके साथ खड़े हैं। स्वाति मालीवाल के पूर्व पति नवीन जयहिंद ने दावा किया कि स्वाति माल की जान खतरे में है। उन्होंने संजय सिंह पर आरोप लगाया कि उन्हें पूरे मामले की जानकारी है और कैमरे के सामने ड्रामा बंद करना चाहिए। नवीन ने स्वाति से अपील की कि वे सामने आकर अपना पक्ष रखें। पुलिस के मुताबिक स्वाति मालीवाल 13 मई को सिविल लाइंस पुलिस स्टेशन आई थी और मुख्यमंत्री के पर्सनल स्टाफ के खिलाफ शिकायत की थी, लेकिन औपचारिक रूप से कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई। डीसीपी नॉर्थ मनोज मीणा ने बताया कि हमें सुबह साढ़े नौ बजे एक पीसीआर कॉल मिली, जिसमें कॉल करने वाले ने कहा कि उसके साथ सीएम आवास के अंदर मारपीट की गई है। वहीं दूसरी ओर भाजपा के IT cell के चीफ अमित मालवीय ने दावा किया है कि स्वाति मालीवाल के साथ मुख्यमंत्री के पीए विभव कुमार ने मारपीट की। उन्होंने आप और दिल्ली आयोग पर सवाल उठाते हुए कहा कि 36 घंटे बाद भी किसी ने इस घटना की पुष्टि क्यों नहीं की। दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा, मुख्यमंत्री कहाँ है? विभव कुमार को किसने उकसाया? इन तथ्यों की जांच होनी चाहिए। स्वाति मालीवाल चुप है, जो उनके स्वभाव के विपरीत है। अगर वे चुप है तो उन पर कितना दबाव होगा। राष्ट्रीय महिला आयोग ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के निजी सचिव विभव कुमार को नोटिस भेजकर शुक्रवार को तलब किया है। इस मामले में गुरुवार को दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी स्वाति मालीवाल का बयान दर्ज करने के लिए उनके घर पहुँचे। इस घटना ने दिल्ली की राजनीति में हड़कंप मचा दिया है और स्वाति माल के समर्थन में विभिन्न संगठनों और राजनीतिक दलों ने आवाज उठाई है। अब सभी की नजरें मुख्यमंत्री और पुलिस की कार्रवाई पर है।